ऑल राइट, आज मैं बहुत ज़्यादा भरा पड़ा हूँ और एकदम से फूटूंगा इस वीडियो में मैं, तो आप तैयार रहो और बहुत ही अच्छा डिस्कशन होने वाला है। आज हम बात करेंगे GATE एग्जामिनेशन में हर साल एक लाख बच्चे रजिस्टर करते हैं बहुत सारे ब्रांचेस में, सारे ब्रांच मिला के बहुत बड़ा नंबर है, पर एक ब्रांच में जो ऐसे mechanical, civil, electronics, electrical, computer science, एक एक लाख बच्चे अपीयर करते हैं। उसमें से आठ हज़ार लोग क्वालिफाई हो पाते हैं, पंद्रह हज़ार लोग क्वालिफाई हो पाते हैं, मतलब आठ से लेकर पंद्रह परसेंट तक क्वालिफाइंग परसेंटेज है। अगर मैं उसमें बताऊं कितने लोग IITs पहुंच पाते हैं, लेस देन वन परसेंट। मतलब हम ऐसी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जहां पे एक्सेप्टेंस रेट इतना कम है। पर क्या हमें इस एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करना चाहिए? क्योंकि ये सारी चीज बताकर आपको कोई एक कोर्स बेचा जा सकता है जिसके हेल्प से आप डायरेक्टली आपको जॉब मिलेगा, ऐसे आपको बताया जा सकता है। बहुत सारे वीडियोस में मैं देखता हूं किस तरह से गवर्नमेंट एग्जाम या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन को नाम रखा जाता है। मैं बताता हूं, मैंने अब तक अपने लाइफ में जो बहुत ही अच्छे अच्छे लेसन्स सीखे हैं ना, वो इस कंपटीशन को फेस करने के कारण सीखे हैं, GATE exam को फेस करने के कारण सीखे हैं। तो GATE exam आपको बहुत कुछ सिखाती है। GATE exam आपको सिखाती है कि इतना बड़ा सिलेबस जो दस सब्जेक्ट्स एक साथ आपने कभी प्रिपेयर भी नहीं किए होंगे। किसी ने जे डबल ई का प्रिपरेशन किया होगा, उसमें तीन सब्जेक्ट्स होते हैं। GATE exam में दस से ग्यारह सब्जेक्ट्स होते हैं, एक साथ पूछे जाएंगे। हमारे कन्वेंशनल एग्जाम्स कैसे होते हैं, एक सेमेस्टर में एक एक एग्जाम का पेपर देना होता है, यहाँ पे दस सब्जेक्ट एक साथ आएंगे। तो वो सिलेबस एक साथ प्रिपेयर करना, अपने दिमाग में कैरी करना एक साल तक, एक बहुत ही हम अपने ही बाउंड्रीज को तोड़ते हैं। तो फ्यूचर में जब ये एक बहुत ही अनकन्वेंशनल रास्ता भी आप चुनोगे ना, जैसे कन्वेंशनल रास्ता क्या था, सेमेस्टर एग्जाम्स, एक सब्जेक्ट की प्रिपरेशन करो, एग्जाम लिखो, पर GATE exam कैसा है, दस सब्जेक्ट एक साथ। तो आगे जब भी आप और एक के कोई एक अनकन्वेंशनल रास्ता चुनोगे, वो जो आपका एक एक्सपीरियंस है GATE exam का, वो आपको हिम्मत देता है। ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं। जब मैं कंसल्टेशन में आया था, ऐसा कोई प्रोडक्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता था जो लोगों को प्रिपरेशन में गाइड कर सकता है। सब लोग रिकॉर्डेड वीडियोस बेच रहे हैं, लाइव कोर्स बेच रहे हैं, ऑफलाइन कोर्सेज बेच रहे हैं, कंसल्टेशन नाम का कोई प्रोडक्ट था ही नहीं। बहुत लोगों ने डाउट किया था। आज दो सौ से भी ज्यादा लोग एनरोल्ड हैं मेरे कंसल्टेशन में twenty twenty four बैच के लिए। ये सब क्यों हो पाया? क्योंकि तभी भी मैंने एक बड़ा दस ग्यारह सब्जेक्ट का एक पहाड़ मेरे सामने था और मैंने उसे तोड़ने का डिसीजन लिया था। GATE exam आपको सिखाता है जब भी आपका प्रिपरेशन में लो फेस आता है, जब भी आप रिकॉल नहीं कर पाते चीज़ें, आपने प्रिपरेशन बहुत अच्छा किया, आपने रिविजन भी बहुत अच्छा किया, पर आपके मार्क्स रिफ्लेक्ट नहीं हो पाते टेस्ट सीरीज में, gate exam आपको सिखाता है किस तरह से आपको प्रिपरेशन में अलग चेंजेस लाने की ज़रूरत है, किस तरह से वापस बाउंस बैक करने की ज़रूरत है। लाइफ में ऐसे बहुत सारे मोमेंट्स आएंगे जब भी आपको डीमोटिवेशन आएगा अपने प्रिपरेशन करने के बाद भी, अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट डालने के बाद भी। तो ये जो आपका एक्सपीरियंस है वो आपको मूव ऑन करने के लिए हेल्प करेगा। मैं बताता हूँ, मेरे वीडियोस में बहुत बार व्यूज़ नहीं आते, कभी-कभी मेरा चैनल भी थोड़ा आ, कम परफॉर्म करता है बाकी मंथ्स के रेस्पेक्ट में। तब मुझे gate exam का एक्सपीरियंस हेल्प करता है कि अच्छा, जैसे मैं टेस्ट सीरीज का एनालिसिस करता था वैसे मैं यूट्यूब के एनालिटिक्स में आके एनालिसिस करता हूँ कि मेरा कौन सा वीडियो चला, मेरा कौन सा वीडियो नहीं चला। ठीक है, ये एक एग्जाम सिर्फ जॉब मिलने के लिए नहीं है या फिर सिर्फ आपको IIT में लेके जाने के लिए नहीं है। आपको एक्सेप्टेंस रेट इतना कम है तो प्रिपरेशन मैं नहीं करूंगा, ये बहुत ही बेवकूफ़ी वाला सेंटेंस है। एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम एक एक्सपीरियंस देती है लाइफ में जो आप लाइफ लॉन्ग कैरी कर सकते हो। तो इस एग्जामिनेशन में सिर्फ इस रेस्पेक्ट में प्रिपरेशन मत करो। हाँ, हो सकता है कि कुछ केसेस में लोग दो दो तीन तीन साल दे रहे हैं, तो उनके लिए हो सकता है कि ये gate exam शायद से एक श्राप भी हो सकता है या फिर एक गवर्नमेंट एग्जाम श्राप भी हो सकता है। पर हाँ, अगर आप सेकेंड ईयर के हो, आप थर्ड ईयर के हो, या फिर अगर आप फोर्थ ईयर के हो, फर्स्ट ईयर के हो, तीन चार घंटे निकालो ना, चार घंटे निकालो गेट एग्जामिनेशन के लिए, पांच घंटे निकालो गेट एग्जामिनेशन के लिए। बाकी आपको जितना भी टाइम मिलता है वो आप अपने अलग अलग एक्टिविटीज में डाल सकते हो। एक इंसान वीडियो एडिटर बन सकता है, वीडियो एडिटर बन के भी एक एक हजार एक एक वीडियो का लोग चार्ज करते हैं, पंद्रह पंद्रह सौ पंद्रह सौ लोग चार्ज करते हैं, कुछ लोग दो हजार भी चार्ज करते हैं। ऐसे ऐसे स्किल्स हैं दुनिया में जो आप सीख सकते हो, जिसकी रिक्वायरमेंट है। मैं आपको बता रहा हूं, कंटेंट इज द किंग अभी के दुनिया में। अगर आप एनिमेटेड वीडियोस बना सकते हो ना, एक मिनट का एक हजार रुपये लेते हैं, कुछ लोग एक मिनट का दो हजार रुपये भी लेते हैं, जो बहुत ही प्रोफेशनल एडिटर्स हैं एनिमेटेड वीडियोस बनाने के लिए। एक मिनट का एक मिनट का वीडियो एडिट करने के लिए दो हजार, आप सोच सकते हो। तो दुनिया में ऐसे बहुत सारे स्किल्स हैं जो आप सीख सकते हो गेट एग्जामिनेशन के साथ प्रिपरेशन करके। ठीक है, पर ये gate exam का प्रिपरेशन बहुत ज़रूरी है, या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन बहुत ज़रूरी है। आपको लोगों ने बहुत अलग अलग तरीके से कोर्स बेचे हैं। सबसे पहले एक्सेप्टेंस रेट दिखाएंगे कि एक्सेप्टेंस रेट इतना कम है तो आप क्यों gate exam का प्रिपरेशन कर रहे हो। दूसरा चीज दिखाएंगे कि आपकी गलती नहीं है, आपको इंजीनियर बनाया गया, आपके पेरेंट्स की गलती है। तो एक बच्चा सोचता है कि हाँ यार मेरी गलती कैसी हो सकती है, देखो मेरा वीडियो जो मैं जिसका वीडियो देखता हूँ वो मेरी गलतियों को पॉइंट आउट नहीं कर रहा है, वो सारी गलतियां मेरे पेरेंट्स पे डाल दे रहा है। एक्चुअल में जो ये प्रॉब्लम है कि सिर्फ इंजीनियर्स ही बनते हैं हमारे देश में या फिर सिर्फ डॉक्टर्स ही बनते हैं, ये प्रॉब्लम सॉल्व किया जा सकता है, पर स्टूडेंट्स को समझा कर नहीं, उनके पेरेंट्स को टेंथ ट्वेल्थ के बाद एक वर्कशॉप लेकर या फिर सेमिनार लेकर, या फिर एक वर्कशॉप सेमिनार से भी नहीं होगा, जब भी ओपन डे होता है, बहुत सारे स्कूल कॉलेजेस में ओपन डेज होता है, मतलब जब भी आपका रिजल्ट अनाउंस होता है पेरेंट्स को बुलाया जाता है रिजल्ट दिखाने के लिए, तब उनके सामने प्रेजेंट किए जा सकते हैं कितने टाइप की अपॉर्चुनिटीज दुनिया में प्रेजेंट है, उनके सैलरीज क्या है, तब जाके प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। पर वीडियो क्रिएटर्स को करना क्या है कि आपकी साइड लेना है और कोई ना कोई कोर्स आपको चिपकाना है। एक्सेप्टेंस रेट देखो इतना कम है, आप इंजीनियर बन गए, आप कुछ अलग बन सकते थे, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, पैशन टाइम के साथ चेंज होता है, ठीक है। सिर्फ पैशन को फॉलो करो, बाकी सिर्फ बाकी सब चीज़ें मत करो, ये बहुत ही बेवकूफ़ी वाली चीज़ होगी। एक इंजीनियर को, अगर आप इंजीनियरिंग में आ भी गए हो, अगर आपका किसी और चीज़ में इंटरेस्ट है, सिर्फ वही चीज़ मत करो, उसके साथ अपना कन्वेंशनल एजुकेशन वाला रास्ता भी चुनो और साथ ही साथ कुछ एक्स्ट्रा आवर्स निकालो अपने पैशन के लिए। जैसे मैं IIT बॉम्बे में था, मैं एमटेक कर रहा था, मैंने अपने सब्जेक्ट्स किए, उसके साथ साथ मैं अपना यूट्यूब चैनल ग्रो कर रहा था। तो जब मेरा यूट्यूब चैनल इनाफ ग्रो हो गया, ऑडियंस को मेरे पे इनाफ ट्रस्ट आ गया, तब जाके मैंने डिसीजन लिया कि हाँ मुझे सिर्फ यूट्यूब पे अभी ध्यान देना चाहिए। पर अगर मैं पेरेंट्स से लड़ता रहूँगा या फिर ब्लेम करूँगा मेरे पेरेंट्स की ऐसी फाइनेंशियल सिचुएशन थी, मेरे पेरेंट्स ने तो मुझे मजबूर कर दिया था जॉब ही करने के लिए, तो बेवकूफ़ी वाली चीज़ होगी है। एक्सेप्टेंस रेट भले कम हो, ये gate exam का एक सफ़र है एक साल का, दस ग्यारह सब्जेक्ट्स का पहाड़ है आपके सामने, उसे आपको तोड़ के आगे जाना है। उसमें से आप कभी कभी पहाड़ तोड़ोगे, वापस से वो पहाड़ बिल्ड हो जाएगा, आप चीज़ें भूल जाओगे, आपके आपने प्रिपेयर किया था एक सब्जेक्ट बहुत ही अच्छे से, पर आप टाइम के साथ उसे भूल गए, उसे वापस से प्रिपरेशन करना, यह है GATE एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन। आप जब भी फेल होते हो तब भी आप बाउंस बैक करके खड़े हो जाओगे दूसरे अटेम्प्ट के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको लाइफ में बहुत कुछ सिखा देगी। GATE एग्जामिनेशन सिखाती है कैसे अकेले रहते हैं। अभी तक हमें लोगों के सहारे की ज़रूरत पड़ती थी बहुत सारी चीज़ों में, हम अपने कॉलेजेस में अलग अलग दोस्तों का सहारा चुनते थे, हमें कोई ना कोई चाहिए होता था, पर GATE एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कोई ये सब चीज़ें करके नहीं कर सकता। उससे पाँच छः घंटा एक अकेला बैठना पड़ता है, और अगर ऐसा कोई एक स्टूडेंट है उसके साथ कोई दोस्त मन दोस्ती रखेगा नहीं, तो ऑटोमेटिकली आपको अकेले लड़ना आप सीख जाते हो।
ठीक है, यह है GATE एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन। तो मैं होप कर रहा हूँ कि आपको समझ आया होगा कि आपको क्यों GATE exam का प्रिपरेशन करना चाहिए या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन क्यों करना चाहिए। सिलेक्शन के लिए नहीं, लाइफ में सारे एक्सपीरियंसेस आपको यूज़ हो गए। ठीक है, आ, कल ही मेरे को याद है, आ, मैं टाइम टेबल बना दिया था बहुत सारे स्टूडेंट्स का, आ, और उसके बाद मुझे पता चला कि ये प्लेलिस्ट से हम करेंगे ना, जो आने वाला सब्जेक्ट है ये प्लेलिस्ट से करेंगे तो ज़्यादा और अच्छा एडवांटेज मिल सकता है स्टूडेंट को। तो मैंने फटाक से टाइम टेबल चेंज करने का डिसीजन लिया, पर 60-70 स्टूडेंट्स का मैंने पहले से टाइम टेबल बनाया है और वो वापस से बनाने का मुझे हिम्मत क्यों आया, क्योंकि ये सारी चीज़ें मैंने एक्सपीरियंस किया है, वो सारा डर मैंने एक्सपीरियंस किया है अपने GATE exam के प्रिपरेशन में। तो करते रहो प्रिपरेशन, डेफिनेटली आपको एडवांटेज मिलेगा। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। टिल देन बाय। तो gate 2024 का प्रिपरेशन करना चाहते हो आप में से कुछ लोग, हाँ, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन, सीएससी, ये चार ब्रांचेस के स्टूडेंट्स हो, आप मुझे व्हाट्सएप करो। वन ट्रिपल नाइन मेरी कंसल्टेशन फीस है। सब कुछ वीडियोस यूट्यूब पे अवेलेबल है, सारे लेक्चर्स यूट्यूब पे अवेलेबल है, किसी कोचिंग की ज़रूरत नहीं है। कौन से बुक्स खरीदने हैं तीन, वो मैं आपको बता दूंगा। कौन सी एक टेस्ट सीरीज खरीदनी है वो मैं आपको बता दूंगा। बाकी डाउट आपको जो भी आएगा टेक्निकल, वो हमारे व्हाट्सएप के ग्रुप में अंडर 50 रैंकर्स हैं, वो आपके डाउट सॉल्व करेंगे। और वो सेम रैंकर्स अभी प्लेस्ड भी हो गए हैं एमटेक में। तो बहुत ही नेक्स्ट लेवल का प्रिपरेशन हो सकता है हमारे कंसल्टेशन में, आप ज्वाइन कर सकते हो। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then bye.
काला जादू करे मुझ पे और मैं करूँ काला जादू। घाटी से बचाता जब भी लौंडे सब बेकाबू। साथी काला डाकू मैं निशाना साधू। सारी पीटी करूँ बाजू फिर दादू नचवा दूँ। काला जादू करे मुझ पे और मैं करूँ काला जादू। घाटी से बचाता जब भी लौंडे सब बेकाबू। साथी काला डाकू मैं निशाना साधू। सारी पीटी करूँ बाजू फिर दादू नचवा दूँ।